हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी एकदम अच्छे होंगे। Welcome to NEET PG series. जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम भी होने वाला है, ठीक है। इस साल हम नीट देंगे भी और एकदम अच्छे तरीके से पास भी करेंगे, क्रॉस भी करके आएंगे उसको, ठीक है। आप सभी मेरे को जानते ही हैं, मैं हूं Arpit from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा कौन सा जो बच गया है तुम्हारा Bond Fission और Purification के बारे में कॉन्सेप्ट एड ऑन वीडियो, ठीक है, जिसमें अपन ध्यान देंगे, ज़्यादातर सिर्फ ध्यान देंगे Carbocation की स्टेबिलिटी पर, क्योंकि वो मेन है। अगर वो बन गई तो पूरी चुटकी में कर लोगे तुम ऑर्गेनिक, ठीक है। इतनी भी ईजी नहीं, लेकिन हाँ ईजी तो वो है। अगर तुम्हें मगर ये वाला कॉन्सेप्ट आ गया ना तो तुम्हें पता रहेगा कि कौन सा तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल आ रहा है, कहाँ पे आके जोड़ना है। इतना क्लियर है, ठीक है। तो देखो चलो फिर अपन स्टार्ट करते हैं तुम्हारे किससे, Bond Fission से स्टार्ट करेंगे हम, है ना, ठीक है, हेट्रोलाइटिक होमोलाइटिक। चलो फिर देखते हैं। अब तुमने बॉन्ड बनना देख लिया, बॉन्ड क्या देख लिया, टूटना नहीं देखा है। अपन ने शिफ्टिंग की भी देख ली, बॉन्ड शिफ्ट कैसे होता है, ठीक है, हमने रेजोनेंस में बहुत अच्छे से देखा, बहुत लंबा टॉपिक था, ठीक है। चलो देखो अब उसके बाद हम अगर बात करते हैं बॉन्ड को तोड़ने की, जुड़ता है तो टूटता भी है। चलो यहाँ पे ध्यान दो, अब अगर तुम्हारा बॉन्ड टूट रहा है ए और एक बी के बीच में है, तो दो तरीके से टूटता है। एक होता है तुम्हारा होमोलाइटिक Fission और एक होता है तुम्हारा हेटेरोलाइटिक Fission. हेटेरो मतलब क्या होता है, अलग अलग, होमो मतलब सेम होता है, यह हमें सबको पता है। चलो देखो, अगर ए और एक बी है, ठीक है, ए और एक बी है, ये लोग की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, ठीक है, या फिर मान लो है ही नहीं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, सेम है, ठीक। तो जरा बताओ इन लोगों के बीच में जो बॉन्ड टूटेगा वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन से टूटेगा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दो, अगर यहाँ पे ना खींचातानी हो रही है, अगर इन दोनों के बीच का बॉन्ड टूटता है तो एक इलेक्ट्रॉन ए के पास आएगा और एक इलेक्ट्रॉन बी के पास आएगा, ऐसा आएगा, ठीक है। तो जब ऐसे टाइप की बॉन्ड ब्रेकिंग होती है या Bond Fission होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं होमोलाइटिक Fission. उसको क्या बोलते हैं हम, होमोलाइटिक Fission. होमो मतलब सेम, मतलब सेम मतलब जब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा उसको क्या बोलोगे तुम, होमोलाइटिक Fission. क्लियर इतना, ठीक है। देखो अब ये किसी की भी प्रेजेंस में हो सकती है कि भाई फोटोलाइटिक Fission होता है एक, फोटोलाइटिक, अगर फोटो मतलब किसी लाइट की प्रेजेंस में हो रहा है, जैसे कि जब हम देखा जाते हैं फ्री रेडिकल की बात करते हैं, जो फ्री रेडिकल बनती है, इसको हम बोल सकते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन इसके पास है, एक इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये फ्री रेडिकल है, ठीक है। तो जब होमोलाइसिस से, होमोलाइटिक Fission से हमें क्या मिलता है, होमोलाइटिक Fission से हमें मिलती है फ्री रेडिकल्स, ठीक है, हमें क्या मिलती है, फ्री रेडिकल्स।
फ्री रेडिकल्स के पास क्या होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है, ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन होता है हर किसी के पास। ये क्या होती है, हाईली रिएक्टिव होती है, हाईली रिएक्टिव होती है, ठीक है, ये हाईली रिएक्टिव होती है, इतना बस अभी ध्यान रखो, समझ में आ गया। और अपन ने अभी ऑर्डर तो देखा ही था, कई बार देखा है हमने, ठीक है, ऑर्डर देखो। तो जब ये है फोटोलाइटिक फिजन, अगर फोटो की प्रेजेंट, मतलब फोटो क्या होता है तुम्हारा, फोटो मतलब लाइट की प्रेजेंट में अगर हो रही है तो तुम्हारा क्या होता है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, और इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो क्या मिलता है तुम्हें, उसी को बोलते हैं हम होमोलाइटिक, और मिलता है हमें फ्री रेडिकल। इतना क्लियर, ठीक है, चलो ठीक है, ये अपना हो गया किसका, होमोलाइटिक। अब हेटेरोलाइटिक क्या होगा, डिफरेंट कैसे हो सकती है सर, तो चलो वो बात कर लेते हैं, ठीक है। देखो अगर आ, मैं तुमसे बोलता हूं कि भाई अभी मैंने क्या बोला था कि उन लोगों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। अब अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में आता है क्या डिफरेंस, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में मान लो डिफरेंस आता है, मान लो कि ए ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना, और जो ए बी है, ये ए है जो क्या है वो तुम्हारा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ध्यान देना यहाँ पे, ठीक है। तो क्या होगा कि जब बॉन्ड को तोड़ना रहेगा, ठीक है, और वैसे भी अगर कोवेलेंट बॉन्ड बना हुआ है इन दोनों के बीच में शेयरिंग से, ठीक है, अब अगर इसकी बात करें तो बी क्या करेगा, बी कहेगा कि तू मेरे साइड दे दे, ठीक है, तो बी अपने साइड को घुमा लेगा, इलेक्ट्रॉन को अपने साइड अट्रैक्ट करने लगेगा। जब अट्रैक्ट करने लगेगा तो इन दोनों के बीच में आ जाता है चार्जेस, यही होता है, ठीक है। अगर बी ने अपने साइड खींचा है तो उसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा आ गया ना, तो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा उसके पास, ठीक है, तो उसके पास आ जाता है नेगेटिव चार्ज, और ए के पास, बी के पास आ जाता है नेगेटिव, ए के पास आ जाएगा पॉजिटिव, बी के पास नेगेटिव, समझ गए, ठीक है। तो भाई हमें इसमें यह पता चलता है हेटेरोलाइटिक में कि हमें यहाँ पर चार्ज मिल जाता है, चार्ज का जनरेशन हो जाता है, लेकिन होमोलाइटिक में नहीं होता। होमोलाइटिक में क्या होता है, होमोलाइटिक में साफ साफ हमने देखा हुआ है कि वहां पर फ्री रेडिकल बनता है और एक एक इलेक्ट्रॉन बाकायदा उन लोगों को हाथ में दे दिया जाता है, समझ गए, ठीक है। तो ये होती है दो तरीके से तोड़ने की प्रोसेस। अगर तो ये बताओ, अगर तुम्हें कोई चार्ज वाला कंपाउंड चाहिए तो कैसे तोड़ोगे, इससे तोड़ोगे, और अगर तुम्हें फ्री रेडिकल चाहिए तो किससे तोड़ोगे, फोटोन से या फिर लाइट से तोड़ोगे तुम, यही तो था, या फिर इलेक्ट्रोलाइसिस का यूज कर सकते हो तुम, ठीक है। देखो तो ये होता है, अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं किसका, सी और एक तुम्हारा मान लो कोई हेलोजन है, ये काफी ज्यादा क्या इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अब जब इसको तुम तोड़ने जाते हो तो ये इलेक्ट्रॉन अपने साइड खींच लेगा, हमें पता है हेलोजन अपने साइड खींच लेता है इलेक्ट्रॉन, ठीक है, अपने साइड खींच लेगा तो ये बनेगा C plus plus X minus, मतलब यहाँ पे क्या बना, ये बना तुम्हारा हेलाइड और ये बन गया तुम्हारा सी प्लस, मतलब अभी अपन ने इतनी बात करी है किसकी, Carbocation बन गया ये, ये क्या बना तुम्हारा Carbocation, Carbocation, समझ गए, ऐसे बनती है चीजें, इतना क्लियर है, ठीक है। चलो तो ये सब चीजें तो हमने देख ली है ना, ये सब चीजें हमने देख ली। अब हम बात करते हैं जो तुम्हारा बना है Carbocation, तो उसको अपन थोड़े से समझते हैं कि Carbocation होता क्या है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं Carbocation से। देखो अब तुम्हारा Carbocation होता क्या है, यहाँ पे ध्यान दो। Carbocation मैंने क्या बोला, कैसे बनता है तुम्हारा, अगर तुम हेटेरो, हेटेरो मतलब हेटेरोलाइटिक फिजन कराते हो तो, ठीक है, तो बनता है, ठीक। Carbocation ऐसे बनता है, ठीक है। यहाँ पर होता क्या है, Carbocation प्लस, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ यहाँ पे हाइड्रोजन होंगे, ठीक है, मान लेते हैं हाइड्रोजन होंगे, ठीक है। ऐसा दिखता है तुम्हारा Carbocation. इसमें मतलब तुम्हारा क्या होता है, इसमें होते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है तुम्हारा, इसका स्ट्रक्चर होता है ट्राइगोनल कोप्लेनर, ठीक है, ट्राइगोनल कोप्लेनर इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। बस उसके बारे में समझना है, स्टेबिलिटी पे ज्यादा ध्यान देंगे हम, ठीक है, बस इसको तो अभी देख लो, ठीक है। अब ये बन कैसे कैसे सकता है, या फिर तुम क्या करो, पहली चीज तो तुम यही कर दो, हेटेरोलाइटिक फिजन, हेटेरोलाइटिक फिजन कर दो तुम, ऐसे बन सकता है तुम्हारा। क्या होगा, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, एक साइड प्लस आएगा एक साइड नेगेटिव आएगा, ठीक है। नेगेटिव को ध्यान नहीं देना, पॉजिटिव पे ध्यान देना, तो क्या बन जाएगा तुम्हारा Carbocation Fission. अभी देखा था जैसे सी एक्स था, सी एक्स था, इसको तोड़ दो तो क्या बनेगा, सी प्लस, तो ये बन जाएगा Carbocation, और एक्स माइनस उसको नहीं लिख रहा हूं मैं, ठीक है, ठीक। सेकेंड चीज तुम क्या करो, एल्कोहल का, एल्कोहल का कर दो तुम क्या, हाइड्रेशन, या फिर उसको ही हम बोल सकते हो हाइड्रोजिनेशन। इसको मैं लिखूंगा प्रोटोनेशन, प्रोटोनेशन, ठीक है, प्रोटोनेशन ही लिखना तुम, ये मत लिखना, ठीक, प्रोटोनेशन लिखना। अब अल्कोहल का अगर तुम प्रोटोनेशन करते हो तब भी तुम्हारा Carbocation बनता है। थर्ड चीज, थर्ड अगर तुम अल्कीन का, अल्कीन का करते हो प्रोटोनेशन तब भी यह बनता है, ठीक है, इतना क्लियर है। अल्कोहल का प्रोटोनेशन से मैं समझाऊंगा बहुत अच्छे से, ठीक है, उसमें समझ में जाएगा तुम्हें सब कुछ, ठीक है। ये होता है तुम्हारा Carbocation के बारे में, इतना क्लियर है। कहां से आया, क्या होता है, क्या होता है तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज होता है कार्बन के ऊपर, इसको हम बोलते हैं carbonium ion. Positive charge of carbon, carbonium ion is called carbocation, ठीक है, ऐसे बोल सकते हो। चलो उसके पास होता है छह इलेक्ट्रॉन, शेप क्या होता है, ट्राइगोनल कोप्लेनर, इतना क्लियर। उस बनता कैसे है, हेटेरोलाइटिक फिजन से। सेकंड अल्कोहल का प्रोटोनेशन करा दो, थर्ड अल्कीन का प्रोटोनेशन करा दो, तो ऐसे बन जाएगा, ठीक है। अब मेन चीज हमें ध्यान देना है स्टेबिलिटी पे, ठीक है, ध्यान दो। अब स्टेबिलिटी Carbocation की अगर तुमसे बन गई तो फिर तो तुम ऑर्गेनिक में किंग, समझ गए, क्योंकि ज्यादातर तुमसे क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा, ठीक है। चलो देखो, अब देखो stability of carbocation, stability of carbocation, हमें ये देखना है, ठीक है। तो स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation क्या होता है कि भाई जितने ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन होगा उतना ज्यादा स्टेबल होगा, इसलिए मैंने इसको बाद में पढ़ा रहा हूं, ठीक है। जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन उतना होगा। उसके बाद जितने ज्यादा उसके पास हाइपर कॉन्जुगेशन मतलब अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, जितने ज्यादा होंगे, ठीक है। उसके बाद क्या देखा जाता है, अगर उसके ऊपर, इसके ऊपर आता है तुम्हारा जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा उतना ज्यादा स्टेबल, ठीक है। फिर उसके बाद आएगा तुम्हारा जितना ज्यादा तुम्हारा प्लस आई ग्रुप प्रेजेंट होगा उतना ज्यादा स्टेबल, ठीक है। कैसे मैं बताता हूँ, ठीक है। देखो अगर मैं बात करता हूं किसकी, प्लस आई वाले ग्रुप की, देखो ये तुम्हारा सी एच है, यहां पर अगर सी एच थ्री एक है और यहां पर हाइड्रोजन, यहां पर हाइड्रोजन, ठीक है। तो इसको देने वाला अभी एक ही है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है ना प्लस आई, ठीक है। और अब यहाँ पे बात करो C H three C H three, ठीक है, ये सी प्लस, ये सी प्लस, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, अब दो हैं देने वाले। यहीं पे बात करो C H three C plus C H three और यहाँ पे भी सी एच थ्री, तो अब तीन है देने वाले। तो यहाँ पर प्लस आई दो है, यहाँ पे प्लस आई तीन है, यहाँ पे एक है। तो जितना ज्यादा उसको इलेक्ट्रॉन मिलेगा, समझ गए, उतना ज्यादा स्टेबल होगा। इसलिए Carbocation की स्टेबिलिटी लिखी जाती है थर्ड डिग्री, फिर उसके बाद आती है तुम्हारी टू डिग्री, फिर आती है तुम्हारी वन डिग्री, सबसे कम स्टेबल होती है, ठीक है। ये तुम्हारा थर्ड डिग्री Carbocation है। ये देखो ये Carbocation कितने से जुड़ा है, तीन से जुड़ा है, यहाँ पे दो से जुड़ा है, यहाँ पे एक से जुड़ा है। तो ये है तुम्हारा टर्शरी, सेकेंडरी और ये प्राइमरी। सबसे कम स्टेबल ये वाला होगा, फिर उसके बाद ये वाला होगा, समझ गए, ठीक है। तो ऐसे स्टेबिलिटी हम निकालते हैं। अब अगर मान लो तुम कहो कुछ भी कंपाउंड दे दिया, ठीक है, चलो हम बात करते हैं। अब यहां से ध्यान से सुनना, ठीक है ना। चलो देखो, अगर मैं तुमसे एग्जांपल लेता हूं हाइड्रेशन का, मैं क्या रहा हूं प्रोटोनेशन कराता हूं किसका, अल्कोहल का। देखो यहाँ पे कि सी एच थ्री, ठीक है, सी एच, यहाँ पे भी सी एच होगा, यहाँ पे भी सी एच, मैं ऐसे लेके चल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे मैं लिखता हूँ हाइड्रोजन इधर, यहाँ पर है ओ और ये एच, ठीक है, यहाँ पे है सी एच थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं बचा, अब ये ऊपर लिख दिया मैंने हाइड्रोजन ऊपर, ठीक है ना। देखो ये होगा एक दो तीन और ये चार, उसके बाद सी एच थ्री इधर है ना। अब मैं करा रहा हूं इसका प्रोटोनेशन, ध्यान देना अच्छे से। प्रोटोनेशन क्या होगा, इसके पास है लोन पेयर, है लोन पेयर, तो इस पे आके जुड़ जाएगा ये, ठीक है, यहाँ पे आप पे जुड़ जाएगा, ये आएगा इधर और इधर आके जुड़ जाएगा, ठीक है। तो क्या से बनेगा तुम्हारा, देखो C H three C H, ठीक है, यहां पर C H three single bond C, ठीक है, और यहां पर एक हाइड्रोजन तो है ही, और ये बन जाएगा ओ एच टू, एक हाइड्रोजन आके इधर जुड़ गया, हो गया ओ एच टू, यहां पर बन जाएगा ये सी एच थ्री। अब ओ एच टू को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं एच टू ओ, समझ गए आप, तुम समझ में आ गया तुम्हें। जो ओ एच टू है ये है एक बहुत ही अच्छा लीविंग ग्रुप, समझ रहे हो? सुन लो, अच्छा शांत हो जाओ, ठीक है, एकदम शांति, ये अच्छे से समझना है क्योंकि हमें, है ना, ध्यान दो। यहां पर अगर मैंने बोला था फॉर्मेशन ऑफ Carbocation कराना है, है ना, तो कैसे कराना है वो बता रहा हूं। देखो प्रोटोनेशन किसका कराओ, अल्कोहल का, तो लोन पेयर पे आके जुड़ जाएगा, लोन पेयर पे आके जुड़ जाएगा तो क्या होगा, लोन पेयर शेयर कर रहा है तो क्या हो जाएगा वो, ये देखो तीन बॉन्ड है तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, लोन पेयर शेयर कर रहा है इसलिए आ गया प्लस, तीन बॉन्ड नहीं बनाता कभी ऑक्सीजन, ठीक है, यहाँ पे दो और ये एक, तीन बन गए, ठीक है। इसीलिए ये कहेगा कि मैं तो चला, जब मैं चला तो कैसे चला, वो बनाया एच टू ओ और चला बाहर, समझ गए। तो लेकिन अब ध्यान दो, ये तो चला गया तो ये बॉन्ड खाली हो गया, अब बॉन्ड खाली हो गया, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी, ये तो लेके भाग गया। अब जब लेके भाग गया तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ना, तो इसी को तो हम ऐसे शो करते हैं, कैसे, देखो कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बचे, मतलब Carbocation बनेगा। देखो सी एच थ्री सी, ये एच, ये सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पर सी और यहाँ पे लगा देंगे हम प्लस, ठीक है, ये बन जाएगा तुम्हारा सी एच थ्री। क्लियर है, यहां तक क्लियर है, ये समझ गए, समझ गए। सर हाइड्रोजन कहाँ गया, यही है भाई, लिख दो, ऊपर था नीचे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है, इतना क्लियर समझ गए। चल ये तो तुम्हारा ये बना। क्या सर ये स्टेबल है, क्या ये स्टेबल है सर? ये है हमारा सेकेंडरी Carbocation, कैटायन, ठीक है, सेकेंडरी कैटायन लिखा हूं, कार्बो तुम लिख लो, ठीक है, ये लिख लो भाई, वरना अभी बोलोगे एकदम से बाहर से आओगे कहोगे कैटायन क्या होता है। चलो सेकेंडरी Carbocation है। तो सर आपने बताया था कि प्राइमरी फिर सेकेंडरी फिर टर्शरी, ठीक है, मैंने उल्टा बताया था, टर्शरी सेकेंडरी और फिर प्राइमरी। तो ये बताओ ये है सेकेंडरी, तो ये तो स्टेबल है प्राइमरी से, है ना, तो क्या हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं टर्शरी में? बताओ जरा ढूंढो कि हाँ सर, अगर ना ये जो पॉजिटिव है वो इधर आ जाए तो शायद कुछ हो सकता है। अब अगर ये एग्जाम अगर तुम ये बोलते ना क्लास में तो हंसते सब, ऐसे कैसे आ जाएगा, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो भाई तुम सही हो, ऐसा होता है। तो देखो इसी कॉन्सेप्ट के लिए हमें दो चीज़ पढ़नी है, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation में आता है जो, तो चलो अब वो देख लेते हैं। इस स्ट्रक्चर को ध्यान रखो और इसको ही लेके चलेंगे हम आगे, ठीक है। इतना लिख लिया, ये तुम्हारा क्या है, तुम्हारा प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल, ठीक है, ये क्या है तुम्हारा प्रोटोनेशन ऑफ अपन ने अल्कोहल करा है। क्यों करा है? क्योंकि हमने फॉर्मेशन ऑफ Carbocation समझ रहे हैं हम, समझ गए बेटा? चलो ठीक है, तो इतना हो गया। अब ध्यान दो, हमें क्या देखना है, स्टेबिलिटी, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation, Carbocation. अब हमें हाइपर कॉन्जुगेशन से नहीं देखना, उस चीज से नहीं देखना, लेकिन सिंपल अगर हमें जितनी चीजें आती है उससे देखना, ठीक है। हमारा स्ट्रक्चर क्या बना था सबको याद है, ठीक है। हमारा स्ट्रक्चर बना था सी एच थ्री सी, यहां पर सी एच थ्री था, यहां पर हाइड्रोजन था, यहां पर सी एक प्लस था, यहां हाइड्रोजन था और यहां पे सी एच थ्री था, यही था, ऐसी कुछ था ये Carbocation. तो हम ना हरे एक स्टूडेंट खड़े हुए, उनने कहा कि सर क्या हम इसको टर्शरी कर सकते हैं? तो हाँ कर सकते हैं। देखो अब यहां पर आती है दो चीजें, एक आता है तुम्हारा हाइड्राइड शिफ्ट, हाइड्राइड शिफ्ट, ठीक है, और एक आती है तुम्हारी मिथाइल शिफ्टिंग, एक आती है तुम्हारी मिथाइल शिफ्ट, मिथाइल शिफ्ट, ठीक है, दो चीजें आती हैं। तो क्या हो, क्या हो अगर मैं इस हाइड्रोजन को शिफ्ट कर दूं इधर, समझ पा रहे हो, इस हाइड्रोजन को मैं शिफ्ट कर दूं इधर, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये तो भर जाएगा, इसकी वैलेंसी पूरी हो जाएगी। कैसे भर जाएगी, देखो यहाँ पे, देखो ये तुम्हारा सी एच थ्री है, ठीक है, यहाँ पर सी, यहाँ पर सी और ये सी एच थ्री है, ऐसा ही है। यहाँ पर एक हाइड्रोजन प्रेजेंट है, मैंने क्या बोला कि ये वाले हाइड्रोजन को मैं यहाँ लगा दूं तो ये एच हो जाएगा ऐसा, ठीक है, और ये सी एच थ्री पहले, पहले से ही है, अब यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो ये हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो ध्यान दो, जब भी, जब भी Carbocation के तुरंत बगल में, तुरंत बगल में अगर कोई अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, समझ गए, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ये तब ही क्या करता है, हाइड्राइड शिफ्ट। क्यों करता है? To stay, to attain more stability, समझ गए। तो ध्यान दो, यहां पर अभी ये है सेकेंडरी, लेकिन जैसे ही मैंने इसको इधर कन्वर्ट किया तो ये हो जाता है टर्शरी। क्या हो जाता है ये, टर्शरी। इतना क्लियर, ठीक है। तो ये देखो ये हो गया टर्शरी। तो ऐसे ही निकालते हैं हम Carbocation की स्टेबिलिटी। सर अगर हाइड्रोजन नहीं होता तो क्या करते, तब हम देखते क्या, मिथाइल शिफ्ट। क्यों सर मिथाइल को क्यों नहीं दिया शिफ्ट? अगर तुम इसमें ही देख लो, ध्यान दो यहाँ पे, ये तुम इसमें ही देख लो, अगर मैं इसमें मिथाइल को शिफ्ट करता हूँ, चलो ठीक है, ये तुम्हारा मिथाइल है, अगर मैं इसको शिफ्ट करता हूँ यहाँ पे तब क्या होगा, ये भी देख लेते हैं। देखो सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पे सी, ये एच है, अब मैं मिथाइल को शिफ्ट कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो सी एच थ्री, ये सी, यहाँ पर सी एच थ्री आ गया और यहाँ पर एक हाइड्रोजन तो पहले से ही था, ये देखो, और ये सी एच थ्री, ठीक है। अब ये क्या है, ये बन गया तुम्हारा पॉजिटिव। अब यहां पर ध्यान देना है हमें किस पे, अल्फा हाइड्रोजन कितने ज्यादा है, ठीक है, ध्यान दो यहाँ पे गिनो जरा, गिनो कितने अल्फा हाइड्रोजन है। देखो यहां पर इसकी बात करें, ये तुम्हारा मेन हो गया, तीन इधर है, एक इधर है, तो चार अल्फा हाइड्रोजन इधर है, ठीक है, अब यहाँ पे गिनो, ये तुम्हारा ये है पॉजिटिव चार्ज, मतलब ये तुम्हारा मेन चीज है। यहाँ पे तीन तीन छह और ये कितने दो, दो तुम्हारे कितने हो गए आठ अल्फा हाइड्रोजन, आठ अल्फा हाइड्रोजन। और हमने ये पढ़ा हुआ है कि जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतना ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा तुम्हारा Carbocation. पढ़ा है रेजोनेंस, हाइपर कॉन्जुगेशन, फिर प्लस आई, और फिर अगर तुम्हें लिखा, लिखना है वो भी लिख लो अलग से कि जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन है तो वो भी तुम्हारा ज़्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर तुम्हें कोई पूछा जाता है एग्जाम में कि किसकी शिफ्टिंग से ज़्यादा स्टेबिलिटी गेन करते हो, या फिर अगर इक्वल चीज़ें प्रेजेंट है तो किसको शिफ्ट करोगे, मिथाइल को कि हाइड्राइड को, तुम क्या बोलोगे हाइड्राइड को। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा शिफ्ट से हमें क्या दे रहा है, जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन उतना ज़्यादा स्टेबल। क्लियर? ठीक है सर, इसके आगे क्या बनेगा, कुछ नहीं बनेगा बेटा, यहां से निकल जाएगा, यहां पे डबल बॉन्ड जाएगा। ठीक है, यहां से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, यहां पे डबल बॉन्ड जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। समझ गए, इतना क्लियर? तो ये होती है दो चीजें हमारी, एक मिथाइल शिफ्ट और एक होता है तुम्हारा हाइड्राइड शिफ्ट। कब करते हैं? अब अगर मान लो तुम्हारे पास कोई हाइड्रोजन ही नहीं है, अगर तुम्हारे पास कोई हाइड्रोजन ही नहीं है तब क्या करोगे, तब तो मिथाइल शिफ्ट ही करना पड़ेगा ना, तब थोड़ी करोगे तुम इधर। ठीक है, अगर चलो इसका ही एग्जाम्पल उठा लेते हैं हम, यहाँ पे मैं सी एच थ्री लगा दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं सी एच थ्री लगा दे रहा हूँ। अब बताओ यहाँ पर, बताओ तुम हाइड्रोजन शिफ्ट करोगे? हाँ सर कर देंगे। कैसे कर दोगे? यहाँ पर है सर, ये भी तो अल्फा हाइड्रोजन है। हाँ भाई कर सकते हो, लेकिन यहां पर जब तुम जाओगे तो ये तो और तुम्हारा प्राइमरी Carbocation हो जाएगा ना, प्राइमरी Carbocation हो जाएगा, तब तो और ज्यादा इंस्टेबिलिटी आ जाएगी, इसलिए नहीं कर सकते। इसलिए फिर हम किसको करेंगे, मिथाइल को करेंगे। सारे आंसर मिल गए, सारे मिल गए। मिथाइल ही क्यों, हाइड्राइड क्यों, समझ गए, मतलब हाइड्राइड ही क्यों, मिथाइल क्यों नहीं। ठीक है, क्यों? क्योंकि अल्फा अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है। ठीक है, अगर सर कुछ नहीं हुआ तो, तो मिथाइल करेंगे, नहीं हम तब भी हाइड्राइड कर देंगे, तो गलत कर लोगे, प्राइमरी आ जाएगा तुम्हारा। ठीक है, तो हमें ये करना नहीं है, समझ गए इतना। तो ये था तुम्हारे स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation के बारे में। अब एक और चीज देख लो लास्ट, ठीक है, स्टेबिलिटी में, वो होती है रिंग एक्सपांशन। ठीक है, रिंग एक्सपांशन और समझ लो, बाकी पूरा क्लियर। देखो अब एक क्या देखना तुम्हें, रिंग एक्सपांशन। ठीक है, रिंग एक्सपांशन, ठीक है, ये देखना है अब तुम्हें Carbocation में। ये थर्ड है, पहला कौन सा था हाइड्राइड, दूसरा मिथाइल और फिर रिंग एक्सपांशन। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें सिर्फ रिंग की बात होगी। ठीक है, मान लो तुम्हारे पास ऐसा प्रेजेंट है, ठीक है, कैसा प्रेजेंट है ये, ये क्या तुम्हारा साइक्लोपेंटेन। ठीक है, ये देखो एक दो तीन चार पांच, ठीक है, यहाँ पे देखो अब ऐसा प्रेजेंट है डबल बॉन्ड और ये दिया। अब उनने बोला है कि एच बी आर जोड़ दो, एच बी आर जोड़ दो, तो क्या होगा, सबसे पहले बॉन्ड टूटेगा, बॉन्ड टूटेगा, प्रोटोनेशन कराना अल्कीन का, कैसे कराओगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पर जब तुम बॉन्ड तोड़ोगे, ठीक है, तो एच यहाँ पे जुड़ जाएगा, बचेगा यहाँ पे Carbocation, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ, आप देखो ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है, सीधा करके ऐसा है तो ऐसा ही उल्टा सीधा लिखूं, कैसे भी लिखूं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये ऐसा हो गया, ये ऐसा हो गया, बॉन्ड टूट गया, एच यहाँ पे आके जुड़ गया, तो सिंपल सी बात है हम बॉन्ड लाइन में तो शो ही नहीं करेंगे, बॉन्ड लाइन में शो नहीं करेंगे देखो, लेकिन बॉन्ड यहां से टूट गया है, इसके पास कुछ नहीं आया, इसके पास क्या आएगा, एच आ गया, समझ गए, इसके पास कुछ नहीं आएगा, तो यहां पे जाएगा पॉजिटिव। क्लियर, इतना क्लियर, ठीक है। तो अब यहां पर होता क्या है, एक चीज ध्यान से समझ लो कि जो तुम्हारा हेक्सेन है, कौन सा वाला, वो भी साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन का जो स्ट्रेन है या फिर उसको बोल सकते हो तुम जो टेंशन है, वो क्या होता है, वो होता है बहुत ही लेस, मतलब उसका जो आ, क्या कहते हैं उसको अनस्टेबिलिटी है ना, वो काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। उसका स्ट्रेन है मतलब आपस में ही जो लगने वाला जो फोर्स है, आपस में ही जो बॉन्ड एक दूसरे से टकरा रहे हैं, एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं, वो उसका कम है, ठीक है। बाकी का जो तुम्हारा कोई हो गया फोर रिंग वाला या फाइव रिंग वाला, इन सब का स्ट्रेन होता है काफ़ी ज़्यादा हाई, ठीक है। मतलब इनके अंदर के ही अंदर के ही जो बॉन्ड है एक दूसरे को करते रहते हैं रिपल, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है वो स्ट्रक्चर ही अनस्टेबल हो जाता है, समझ गए। इसीलिए अगर ऐसे कुछ रिंग प्रेजेंट है, चार पांच या तीसरी वाली, ठीक है, अगर ऐसी तुम्हारी रिंग प्रेजेंट है तो ये अपने आप को अनस्टेबल कर लेते हैं। इसीलिए हमको रिंग को स्ट्रेन फ्री करने के लिए हमको उसको खोलना पड़ता है, ठीक है, हम उसको खोलना पड़ता है और फिर एक बड़ी रिंग बन जाती है, इसीलिए इसका नाम है रिंग एक्सपांशन, रिंग बढ़ रही है, ठीक है। कैसे बढ़ रही है ध्यान दो, यहां पर ये जो तुम्हारा बना, यहां पर ये जो तुम्हारा बना, ठीक है, तो ध्यान दो यहां पर क्या होता है कि ये जो तुम्हारा प्लस, ठीक है, अगर मैं काउंटिंग यहीं से चालू करूं वन टू थ्री, ठीक है, यहीं से स्टार्ट कर रहा हूं मैं, ठीक है, तो क्या होता है ये आपस में ये टू थ्री वाला बॉन्ड टूटता है, ठीक है, टू थ्री वाला बॉन्ड टूटता है और आ, ये जो थ्री है ये आके जुड़ जाता है वन से, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं इसको। सबसे पहले तो देखो क्या हुआ, ये एच बी आर हुआ, ठीक है, तो यहां पर अब देखो जो सी वन है और तुम्हारा कौन सा है, सी टू है, ठीक है, सी वन और सी टू, ध्यान दे रहा अपन ऐसे लिख रहा है, ये वाला सी वन है, ये सी टू है और ये सी थ्री है, ऐसे मान लो, ठीक है। चलो अपन नॉर्मल नंबरिंग करते हैं। अच्छा देखो नॉर्मल नंबरिंग करते हैं अपन, ठीक है, वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, फाइव सिक्स सेवन, लेकिन हमारा मेन कौन कौन सा है, ये वाले मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखो अब होता क्या है रिंग एक्सपांशन में, ये पांच वाली है, स्ट्रेन ज्यादा है, ठीक है, अनस्टेबल है, ये अपने आप को किस में कन्वर्ट करना चाहेगी, सिक्स वाले में। कैसे करेगी मैं बताता हूँ। देखो यहां पर ये जो टू है, ठीक है, ये टू है, इसको दिख रहा है पॉजिटिव चार्ज। यहां पर क्या होता है, C three and C four का क्या होता है, ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक होता है, बॉन्ड होता है इसका ब्रेक, अब बॉन्ड खुल गया, ये देखो बॉन्ड खुल गया, ठीक है, ये पहली स्टेप हो गई, ये टूट गया। अब वहीं पर सेकंड स्टेप में क्या होता है, जो सी फोर है ये क्या हो जाता है, ये ज्वाइन करता है किसको, सी टू से, समझ पा रहे हो। तो ये जो सी फोर है ये ज्वाइन करेगा इससे। अब देखो चेंज क्या होगा, ध्यान देना अच्छे से, ठीक है। ये बॉन्ड टूटा है ना, ये बॉन्ड टूटा तो दोनों की वैलेंसी खाली हो गई, एक इसकी खाली हो गई, एक इसकी खाली हो गई। ध्यान देना अच्छे से समझना, फ्री रेडिकल नहीं बना रहा हूं मैं, ठीक है, बस बता रहा हूँ, वैलेंसी खाली हो गई है ना। अब ये क्या हुआ, ये फोर है, सेकंड स्टेप में आके इससे जुड़ गया, तो इसकी वैलेंसी तो फुलफिल हो गई, लेकिन इसकी नहीं हुई, इसके पास अभी भी कमी है, तो यहाँ पे आ जाएगा क्या तुम्हारा Carbocation, समझ गए। देखो कैसे बनेगा, इसको मैं ऐसे बना दूं, ठीक है, ये देखो ये ये तुम्हारा बेंजीन, तुम्हारा साइक्लोपेंटेन बना रहा हूं अभी, ठीक है। ये देखो ऐसा प्रेजेंट है ये, ठीक है। यहां पर ये जो फोर था, ये वाला जो फोर था, ये कहां पे आके जुड़ गया तुम्हारे इससे, ठीक है। ये देखो किससे आके जुड़ गया तुम्हारा, यहां पर एक जो तुम्हारा Carbocation है इससे आके ऐसा जुड़ गया, ठीक है, और एक ऐसा प्रेजेंट है ही, ठीक है। यहाँ पे बन गया तुम्हारा प्लस, बन गया, ऐसे बन गया। देखो कितनी की रिंग हो गई अभी, वन टू थ्री, देखो कितने की रिंग हो गई अभी, वन टू थ्री फोर फाइव, और ये सिक्स की रिंग हो गई अभी। तो अब स्ट्रेन कम हो गया। अब इसको मैं नॉर्मल लिख सकता हूँ, अब कोई दिक्कत नहीं। अब मैं इसको नॉर्मल लिख सकता हूँ कैसे, ऐसे मैं छः की रिंग बना दूंगा ऐसा, ठीक है, ये रिंग बना दी मैंने। उसके बाद क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज इधर ही प्रेजेंट है, ठीक है, और उसके अगल वाले में तुम्हारा ब्रोमीन प्रेजेंट है। ये देखो ये बाजू वाले में ही तुम्हारा क्या है, एक बॉन्ड फ्री है ना, ये बॉन्ड फ्री है तुम्हारा, ठीक है, इतना समझ गए, क्लियर है। तो ये हो गई तुम्हारी रिंग एक्सपांशन, कितनी की बन गई, साइक्लोहेक्सेन बन गया। अब बाकी का जो तुम्हारा प्रोडक्ट आएगा वो बी आर आके जोड़ दो, सीधे सीधे जोड़ दो बी आर, खत्म। इतना ही तो करना था हमें, समझ गए इतना, ठीक है। तो ऐसा होता है तुम्हारा रिंग एक्सपांशन। कुछ दिक्कत आई नहीं आई, यही करना था, ठीक है। देखो एक बार फिर से समझ लो, देखो फिर से समझ लो, ये तुम्हारा प्रोडक्ट था तो मैं दे दिया ऐसा, ठीक है। बनाइए, कैसे बना, देखो ये बॉन्ड टूटा, यहाँ पे आया Carbocation, ठीक है, यहाँ पे आया Carbocation, तो मैंने इसको ऐसा लिखा है, सीधा करके लिख दिया और कुछ नहीं करा, ठीक है, ऐसा लिख दिया। अब Carbocation की स्टेबिलिटी के लिए अब यहाँ पे मैं हाइड्रोजन वगैरह शिफ्ट तो कर नहीं सकता, यहाँ पे करूंगा तो प्राइमरी हो जाएगा, अभी ये सेकेंडरी अच्छा खासा, ठीक है। यहाँ पे देखो, तो अब मैं ये तो कर नहीं सकता, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि अगर मैं ये पांच की मेंबर की है, अगर मैं इसको छह मेंबर कर दूँ, ये लेस स्ट्रेन हो जाएगा, ठीक है। तो छह मेंबर मैंने करा, क्या करा, कुछ नहीं करना, ये जो तुम्हारा नेक्स्ट कार्बन है इससे, ठीक है, तीसरे और चौथे का तोड़ दो, या फिर अगर तुम Carbocation से गिन रहे हो तो पहले और दूसरे का तोड़ दो, मतलब दूसरे और सेकंड का तोड़ दो, समझ गए। ये दूसरा और ये तीसरा हो जाएगा अगर तुम Carbocation से नंबरिंग कर रहे हो तो, है ना। जब ये टूट जाएगा तो फिर जो तीसरा वाला है उसको पहले से जोड़ देना, अगर तुम नंबरिंग Carbocation से कर रहे हो तो, बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। और अगर ऐसा कर रहा है तो फिर सी फोर को सी टू से जोड़ दो, ठीक है। बस ये याद रखना कि Carbocation अब कहाँ बनेगा, क्या कहना चाह रहा हूं, देखो ये टूटा, ये इससे जुड़ जाएगा, तो अब ये वाला तो वैलेंसी फुलफिल हो गई ना, फिर यहाँ पे वैलेंसी खाली हो गई। तो इसलिए कह रहा हूँ कि ध्यान रखना कि पॉजिटिव चार्ज कहाँ पे आ रहा है, कौन सा बॉन्ड तुम तोड़ रहे हो, है ना। तो ये ऐसा बन जाएगा तुम्हारा, ठीक, ये ऐसा बन जाएगा। अब अगर यहाँ पर पॉसिबिलिटी है रीअरेंजमेंट की तो कर दो, समझ गए, अगर यहाँ पर पॉसिबिलिटी है रीअरेंजमेंट की तो कर दो। ये तुम्हारा सेकेंडरी है, क्या ये टर्शरी पे जा सकता है? ध्यान दो अच्छे से, क्या जा सकता है ये? बिल्कुल जा सकता है। अगर मैं यहां से हाइड्राइड शिफ्ट कर दूं इधर, इसके पास एक हाइड्रोजन होगा, ठीक है, तो ये कहां पे आ जाएगा, ये देखो ऐसे बन जाएगा, ये ये तुम्हारा साइक्लोहेक्सेन है, ठीक है, यहां पे आ जाएगा और ये पॉजिटिव इधर आ जाएगा। अब देखो ये वन टू और ये थ्री, तो ये हो गया टर्शरी, कौन सा हो जाएगा ये तुम्हारा tertiary carbocation, three degree carbocation, ठीक है, ये हो गया। बस अब आएगा तुम्हारा बी आर, तो जोड़ देना इसको सीधे आके इधर, तो ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा, काफी इजी, ये हो जाएगा ऐसा बी आर, ये हो जाएगा आंसर। कोई दिक्कत आई? ऐसे ही करना है, ठीक है। रूल लिख लो एक बार, चलो लिख लो। देखो अगर नंबरिंग, नंबरिंग ऑफ Carbocation तुम स्टार्ट करते हो वन से, स्टार्ट करते हो वन से, ठीक है, तो करना क्या है, सबसे पहले टू एंड थ्री का बॉन्ड तोड़ दो, बॉन्ड ब्रेक कर दो, ठीक है, और फिर थ्री एंड वन को ज्वाइन कर दो। तो तुम्हें सिंपल से दिख ही रहा है कि सेकंड पे क्या बन जाएगा, सेकंड पे बन जाएगा तुम्हारा Carbocation. और अगर तुम नॉर्मल चेन वाइज चल रहे हो, चेन वाइज चल रहे हो नॉर्मल, अब जो भी नंबर आ रहा है वो नंबर अपन गैस नहीं कर सकते ना, मान लो बहुत बड़ी चेन आ गई फिर क्या करोगे, ठीक है। तो मान लो अभी जैसे मेरा था ऐसा था ना, जो ऐसा बन रहा था, अगर ऐसा कुछ प्रेजेंट है तुम्हारा और बाकी तुम्हारा कोई जुड़ा हुआ है प्रोडक्ट, ठीक है, तो ये क्या जाएगा वन टू, ठीक है। अगर तुम वन टू से स्टार्ट कर रहे हो, वन, ठीक है, start from the terminal of the chain, terminal of chain, अगर तुम यहां से स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, वन टू अगर तुम्हारा ऐसा कुछ प्रेजेंट है तो क्या होगा, फिर तुम्हें किसका बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा, थ्री एंड फोर का बॉन्ड तोड़ दो, बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक होगा, ठीक है, फोर एंड फिर किसको, टू को ज्वाइन कर दो, क्योंकि टू पे क्या है तुम्हारा, टू पे क्या है तुम्हारा Carbocation, ठीक है, ये वाला। चलो देखो, फिर देखो क्या बचा, ये दो बार आ गया, ये एक भी बार आया, तो किसके बचेगा भाई, तीसरे बचेगा, तीसरे पे जाएगा तुम्हारा Carbocation. कैसे गैस कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, नंबरिंग कर ली, ठीक है, कैसे गैस करोगे बता रहा हूँ, नंबरिंग कर ली, ये दो बार आ गया, ठीक है, और इसके तो तुम्हें बॉन्ड जोड़ नहीं है, तो बचा क्या तीसरा, जोड़ देना Carbocation, खत्म, इजी था। चलो भाई ऐसे ही तो करना है। चलो अब आगे चलते हैं, ये वाला फिनिश समझ में आ गया। और याद रखना Carbocation की स्टेबिलिटी टर्शरी सेकेंडरी, प्राइमरी, और कैसे, हाई पहले resonance, hyper conjugation plus I, फिर देखोगे नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, ऐसे निकालोगे स्टेबिलिटी, ठीक है। कार्बोएनायन का उसका उल्टा हो जाएगा, वो देख लेते हैं। देखो Carbocation, कार्बो एनायन क्या है, कार्बो एनायन, एनायन मतलब नेगेटिव चार्ज, सी नेगेटिव होगा इधर, इलेक्ट्रॉन की कमी नहीं है, अब बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है इसके पास, ठीक है, तो जरा गिन के बता दो कितने होंगे इसके पास, ठीक है, आप तो आंसर बता ही सकते हो, ठीक है, इतना क्लियर है। अब बताओ ये है कार्बोएनायन, ठीक है, कार्बोएनायन मतलब इसके पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो स्टेबल किससे होगा, ये स्टेबल होगा ये अगर इसके पास माइनस आई ग्रुप जुड़ा हुआ है तो, ठीक है, आप तो समझ पा रहे हो तुम, क्योंकि खींचेगा वो, खींचेगा तो क्या हो जाएगा, इसके पास जो इलेक्ट्रॉन है वो उसके साथ स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। चलो अब और कैसे स्टेबल हो सकता है भाई, आंसर बताओ इसका, और कैसे स्टेबल होगा, अगर प्राइमरी, अगर तुम्हारे मान लो तुम्हारा प्राइमरी है तो वो ज़्यादा स्टेबल होगा, उसके बाद होगा सेकेंडरी, फिर होगा टर्शरी, इसमें उल्टा चलता है, ठीक है, इसमें क्यों उल्टा चलता है देख लो, कैसे निकाल सकते हो उसको, जैसे सी एच थ्री नेगेटिव, ठीक है, उसके बाद तुम्हारा क्या होगा सी एच थ्री सी, ये एच और यहाँ पे एक नेगेटिव प्रेजेंट होगा, ठीक है, ऐसे हो सकता है तुम्हारा। और कैसे हो सकता है तुम्हारा सी एच थ्री सी, यहाँ पे भी सी एच थ्री, ठीक है, ये कार्बोएनायन और यहाँ पे एक सी एच थ्री होगा, ठीक है, यहाँ पे भी एक सी एच थ्री होगा, ये तुम्हारा टर्शरी है, सेकेंडरी कैसे होगा सी एच थ्री ऐसे। तो ध्यान दो ये सब इसको दे रहे हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये भी दे रहा है, प्लस आई है ये सब, ठीक है, अब दे रहे हैं उनके पास तो पहले से ही है, इसीलिए ज़्यादा अनस्टेबल कौन सा हो जाएगा तुम्हारा टर्शरी, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी, ये अनस्टेबल होगा, ठीक है। स्टेबल कौन सा होगा तुम्हारा प्राइमरी, सेकेंडरी, फिर टर्शरी, क्लियर, ठीक है। तो ये तो तुम्हारे कार्बोएनायन के बारे में, कोई दिक्कत आई नहीं भाई, यही तो था। और फ्री रेडिकल में भी लगभग सेम होगा, फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी क्या होती है, टर्शरी, सेकेंडरी, फिर प्राइमरी, ठीक है, जैसे Carbocation वैसे फ्री रेडिकल, क्लियर है। और फ्री रेडिकल ज़्यादातर बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होती है, बस इतना ध्यान रखने की बात है, ठीक है, क्लियर। चलो ठीक है, अब आगे चलते हैं। देखो सारे इफेक्ट की यहाँ पे समाप्ति होती है। अब तुम्हें पढ़ना है Purification. Purification क्या होता है सर? Purification मतलब कि कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है या फिर तुम्हारे पास कोई मिक्सचर प्रेजेंट है, ठीक है। जैसे देखो अगर मैं बात करता हूँ तुम्हारे पास A plus B plus C है, ठीक है, अब मिक्सचर में प्रेजेंट है, अपने अपने प्योर फॉर्म में तो प्रेजेंट है नहीं, ठीक है। जब तुम ए को अलग करते हो, बी को अलग करते हो, सी को अलग करते हो, ठीक है, मतलब तुम्हें ए का जब प्योर फॉर्म मिलता है, बी का जब प्योर फॉर्म मिलता है, सी का जब प्योर फॉर्म मिलता है, ठीक है, अब तुम जिस मेथड से करते हो उसको हम बोलते हैं क्या, Purification. फिर उस या फिर बोलोगे तुम मेथड ऑफ Purification, ठीक है। तो हम जब प्योर सब्सटेंस की बात करते हैं, कहाँ से, जब तुम्हारा मिक्सचर प्रेजेंट होता है तब हम क्या बात करते हैं, Purification की बात करते हैं, ठीक है। इसमें काफ़ी ज़्यादा मेथड आती है तुम्हारी, जैसे Crystallization, Distillation, ठीक है तुम्हारा, फिर आता है तुम्हारा क्रोमेटोग्राफी, जहाँ पे तुम्हें ज़्यादा जोर देना है किस पे, तुम्हारा Distillation पे, जिसमें तुम्हारा स्टीम का पूछा जाता है कभी कभी, ठीक है, तुमसे पूछ लिया जाता है क्रोमेटोग्राफी क्या है, उसके प्रिंसिपल पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो हमें इन पे ज़्यादा ध्यान देना है। मैं तुमसे साफ बोलूंगा कि एनसीईआरटी को एकदम अच्छे से पढ़ना है इस सब चीज़ों में, उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, ज़्यादा कुछ डीप में नहीं पूछता कि क्यों करते हैं, समझ गए हो, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम्पल पर ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है। और हम फिर इसका ओवरव्यू तो देखने ही वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं तुम्हारे किससे, Crystallization से। देखो आप Purification की बात कर रहे हो तो सबसे पहली चीज़ आती है तुम्हारी Crystallization. Crystallization का मतलब क्या समझ रहे हो तुम? Crystallization मतलब क्रिस्टल का फॉर्मेशन, ठीक है, क्रिस्टल का formation, crystal formation is called crystallization, ठीक है। देखो ये होती क्यों है, क्योंकि अगर एक कंपाउंड ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और एक उसके साथ में कोई मिक्सचर प्रेजेंट है, ठीक है। चलो हम एग्जांपल लेके चलते हैं। तुम्हारा एक है तुम्हारा बेंजोइक, बेंजोइक एसिड प्लस अगर यहाँ पे तुम्हारे पास नेफ्थलीन प्रेजेंट है, ठीक है, नेफ्थलीन प्रेजेंट है। अब मैं तुमसे कहता हूँ कि इन दोनों को मुझे अलग अलग करना है, तो देखो सिंपल सी चीज़ है, तुम एकदम समझते चलना, ठीक है। अगर मैं बेंजोइक एसिड और नेफ्थलीन का मिक्सचर लेता हूँ, ठीक है, इन लोगों की सॉल्युबिलिटी में अलग अलग होगी। अगर मैं बात करता हूँ बेंजीन में, तो बेंजीन में हो सकता है दोनों सॉल्युबल हो जाएं, क्योंकि दोनों के पास बेंजीन रिंग है, ठीक है। ये हमने पढ़ा हुआ है, ये देखो ये तुम्हारा बेंजोइक एसिड, बहुत ज़्यादा बातें हुई थी हमारी रेजोनेंस पे, सी ओ ओ एच वाला, और ये तुम्हारा नेफ्थलीन है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो, ये तुम्हारा नेफ्थलीन है। इन दोनों के पास क्या है, बेंजीन की रिंग है, समझ रहे हो, इन दोनों के पास एक बेंजीन की रिंग है, समझ पाए, ठीक। अब जब मैं बात करता हूं कि भाई दोनों के पास बेंजीन की रिंग है, तो हो सकता है अगर मैं बेंजीन डालूं तो दोनों सॉल्युबल हो जाए, ठीक है, तो अलग अलग तो कुछ नहीं निकलने वाला, इसीलिए इसके कारण, ठीक है, क्या होता है, ये अलग है। अब अब मैं तुमसे बोल रहा हूँ अलग करो, कैसे करोगे कि अगर तुम मुझसे बोलते हो कि सर मैं क्या करूं जिसके अंदर मैं वाटर डाल सकता हूं, ठीक है, तो आप तुम इसमें क्या बात कर रहे हो, एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट की, ठीक है। Crystallization में यही होता है, सबसे पहली चीज क्या होती है, एक तुम्हें सॉल्वेंट को सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है, वो भी कौन सा होता है, एक स्पेसिफिक सॉल्वेंट। स्पेसिफिक सॉल्वेंट को तुम क्या करते हो, सिलेक्ट करते हो, ठीक है। अब तुमने सॉल्वेंट को सिलेक्ट किया, अब तुम क्या करते हो, सॉल्वेंट को तुमने डाल दिया इन दोनों के मिक्सचर के अंदर। अब क्या होता है, एक कंसंट्रेशन बनता है, ठीक है। यहाँ पे एक सेकेंड चीज होती है सैचुरेशन, सैचुरेटेड, सैचुरेटेड क्या बनाना तुम्हारा, मिक्सचर बनाना, ठीक है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाना, सॉल्यूशन बनाना, ठीक है, एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनता है। फिर अब क्या होगा, देखो बेंजोइक एसिड, ठीक है, वो तो डिसॉल्व हो जाएगा वाटर में, लेकिन नेफ्थलीन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, जब ये डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है, तो उसको मैं क्या कर सकता हूं, मैं उसको कर सकता हूं वापस फिल्टर आउट, उसका मैं करा सकता हूं फिल्ट्रेशन, है ना। अब मैंने उसको फिल्ट्रेशन भी करा लिया। फिल्ट्रेशन कराने के बाद जो भी चीज़ मुझे मिलती है फिल्टर पेपर के ऊपर, ठीक है, फिल्टर पेपर के ऊपर मुझे क्या मिलते हैं, कुछ क्रिस्टल्स तो मिल जाएंगे नेफ्थलीन्स के, अगर वो डिसॉल्व नहीं है तो, ठीक है, उसके मुझे मिल जाएंगे क्रिस्टल, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, जो मुझे क्रिस्टल ऑब्टेन हुए उसको मैं कराऊंगा ड्राइंग, उसको मैं कराऊंगा ड्राइंग। फिर फिफ्थ में मुझे मिल जाएंगे उसके क्रिस्टल, ठीक है, तो ये जो प्रोसेस होती है इसमें होता क्या है कि उनकी सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस होता है, है ना। सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस होता है तो हम एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट को चूज करते हैं जिसमें वो वाला सॉल्युबल हो जाए या फिर इम्प्योरिटी सॉल्युबल हो जाए, समझ गया। तो एक चीज़ सॉल्युबल हो जाएगी, उसको तुम फिल्टर आउट करके ड्राई करके तुम बाहर निकाल सकते हो, तो इससे तुम्हें एकदम प्योर कंपाउंड मिल जाएगा दूसरा वाला, समझ गए। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, किसकी बात करता हूँ मैं यहाँ पे, तुम्हारे शुगर की और सॉल्ट की, ठीक है, शुगर और सॉल्ट की मैं बात करता हूँ यहाँ पे। अगर मैं बोलता हूँ कि चलो इन दोनों का मिक्सचर है, इन दोनों का मिक्सचर प्रेजेंट है, चलो निकाल के दिखाओ, कैसे निकालोगे तुम, तो तुम मुझसे कहना कि देखो सर शुगर अगर सॉल्ट है ना तो एक काम करते हैं, इसके अंदर क्या डालते हैं, इथाइल अल्कोहल डाल देते हैं। इथाइल अल्कोहल डाल दोगे तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो शुगर है, शुगर क्या हो जाएगी, डिजॉल्व हो जाएगी, शुगर हो जाएगी डिजॉल्व, किसमें, तुम्हारा इथाइल अल्कोहल में, इथाइल अल्कोहल में डिजॉल्व हो जाएगी। लेकिन तुम्हारा जो सॉल्ट है, सॉल्ट क्या होगा, सॉल्ट अनडिजॉल्व रह जाएगा, ठीक है, अनडिजॉल्व रह जाएगा मतलब वो अलग से ही दिखेगा। फिर क्या कर सकते हो तुम, उसको फिल्टर कर लोगे, फिर उसको तुम कर लोगे फिल्टर, फिर क्या करोगे, जो फिल्टर पेपर पे तुम्हें सॉल्ट मिली है उसको ड्राई करके प्योर फॉर्म में निकल लोगे। ड्राई किया इसको, फिर हमने क्या किया, प्योर फॉर्म में कलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये तो बहुत अच्छे से अपने एनसीईआरटी में भी मैंने बहुत अच्छे से कराया था, अगर तुमने पूरा देखा है बहुत मजा आएगा। ये वाला चैप्टर देख लोगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा तुम्हारा, क्रोमेटोग्राफी भी है क्योंकि इसमें, और उसमें एनिमेशन से बताया था मैंने, ठीक है, तो उसमें भी देखोगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा, है ना, समझ में आ गया। तो ये वाला तुम्हारा ऐसी चीज़ें होती है, Crystallization ये प्रोसेस होती है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलो ठीक है, वो पांच स्टेप है जो तुम्हारी, वो याद रखना तुम्हारा कौन सा, पहला तो सिलेक्शन ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है, एकदम स्पेसिफिक सॉल्वेंट, ठीक है, सिलेक्टिव। सेकंड क्या है, तुम सैचुरेशन सॉल्यूशन बना रहे हो, ठीक है, उसमें सैचुरेट मतलब एकदम कंसंट्रेटेड बना रहे हो जिसमें तुम्हारे क्रिस्टल अच्छे से बन पाए, ठीक है। उसके बाद तुमने क्या किया, उसको एकदम कर लिया, फिर उसके बाद तुमने उसको हॉट किया, क्योंकि देखो सिंपल सी चीज़ ये बोली जाती है कि अगर टेम्परेचर हाई कर रहे हो तो इम्प्योरिटी डिजॉल्व होनी चाहिए, ठीक है, और लो कर रहे हो तो अनडिजॉल्व रहनी चाहिए, क्योंकि क्रिस्टल अच्छे से बन पाएंगे, है ना। चलो तो ये प्रोसेस तुम्हारी होती है, तुम पांच चीज़ें वो याद रखना तुम्हारा, सिलेक्शन सॉल्वेंट, सैचुरेशन सॉल्यूशन, फिर फिल्टर करना है, फिर उसको तुम क्या करोगे, फिल्टर आउट कर लोगे, ड्राई करोगे, फिर क्रिस्टल तुम्हारे हाथ में मिल जाएगी। समझ गए इतना? चलो तो ये तुम्हारी प्रोसेस हो गई। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट कौन सा, Sublimation, ठीक है, Sublimation देखना है तुम्हें, ध्यान देना यहाँ पे। Sublimation का मतलब क्या समझते हो तुम, Sublimation, Sublimation मतलब कि कोई भी जो सब्सटेंस है तुम्हारा वो सबलाइम इन नेचर हो। सबलाइम मतलब कि यहाँ पे देखो कोई भी सॉलिड चीज हो अगर, ठीक है, उसको तुम एक रूम टेम्परेचर पर रख रहे हो या फिर तुम मान लो थोड़ा सा हीट कर रहे हो और वो पूरा का पूरा गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है, सीधे एक स्टेज को स्किप करके लिक्विड में ना जाके सीधे गैस में चला जाए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसी ऐसे ही सब्सटेंस को हम बोलते हैं सबलाइम।
इसको क्या बोलते हैं हम? सबलाइम, जो उड़ रहा है, और प्रोसेस को क्या बोलोगे? Sublimation, ठीक है। और अगर उसको तुम कूल करते हो तो वापस वो किस कंडीशन में जाए? सॉलिड कंडीशन में, ठीक है। ऑन कूलिंग वो किसमें जाए? ऑन कूलिंग, ठीक है, ऑन कूलिंग वो वापस अपने सॉलिड फॉर्म में आ जाए, तो उस टाइप के सब्सटेंस को हम बोलते हैं क्या? सबलाइम सब्सटेंस, और उस प्रोसेस को बोलोगे तुम Sublimation, ठीक है। अब सोचो कि अगर इस सॉलिड के अंदर थोड़ी सी इंप्योरिटी प्रेजेंट हो, ठीक है, अगर इसके अंदर थोड़ी सी इंप्योरिटी प्रेजेंट हो, अब सॉलिड जो है एकदम प्योर सॉलिड वो तो सबलाइम का है, इंप्योरिटी तो फिर सॉल्युबल होगी नहीं ना, इंप्योरिटी तो तुम्हारी वेपराइज हो नहीं जाएगी इतने जल्दी, क्योंकि इंप्योरिटी का क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा हाई होगा, ठीक है, एकदम ज़्यादा हाई होगा उसका, तो ये तो सीधे कन्वर्ट नहीं हो सकती इस गैस में। तो क्या होता है, जो सॉलिड है उसको तुमने जो हीट दी, वो जो प्योर फॉर्म है वो गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, इंप्योरिटी वहीं रह जाएगा, ठीक है, और तुम्हारा फिर तुम उस गैस को वापस से कूल करके सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, तुम्हें क्या मिल जाएगा, एकदम प्योर मिल जाएगा। समझ पाए क्या कह रहा हूँ? चलो मैं बात करता हूँ किसकी, कैम्फर की। अगर मैं बात करता हूँ कैम्फर की, मुझे कैम्फर के अंदर कुछ इंप्योरिटी पता है, ठीक है, दिख रही है, मान लो उसमें अंदर कुछ इंप्योरिटीज प्रेजेंट है, ठीक है, कैम्फर प्लस इंप्योरिटी इसके अंदर प्रेजेंट है, समझना अच्छे से, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इसको हीट किया, अब मुझे पता है इंप्योरिटी के मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। अब हीट करने पर ये जो कैम्फर है अपने गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, तो कैम्फर गैस लिख रहा हूँ मैं, सी गैस, कार्बन गैस नहीं, सी गैस, ठीक है, कैम्फर गैस, ठीक है। अब क्या होगा, सिर्फ कैम्फर की गैस होगी इधर, क्योंकि इंप्योरिटी तो आया नहीं होगा साथ में। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको वापस कूल करके, कूल करके क्या कर सकता हूँ मैं, सिर्फ कैम्फर, प्योर कैम्फर, ठीक है, क्या कर सकता हूँ मैं, कैम्फर को एकदम प्योर फॉर्म में ऑब्टेन कर सकता हूँ, ठीक है। तो ऐसा तो इंप्योरिटी तुम्हारी वही रह गई, इंप्योरिटी तुम्हारी यही रहेगी ना, वो तोड़ी नहीं। तो ऐसे तुम क्या कर सकते हो, प्योर फॉर्म में किसी भी सब्सटेंस को कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके एग्जाम्पल बहुत सारे होते हैं, जैसे कि अगर तुम्हें कैम्फर निकालना है वो तो हमने देख लिया, नेफ्थलीन निकालना है, नेफ्थलीन का जो है तुम्हारा Purification वो भी इससे होता है, ठीक है। या फिर तुम्हें आयोडीन निकालना है, आयोडीन का भी इससे होता है। कैम्फर का तो हमने अभी देखा ही, ठीक है, कैम्फर का और भी बहुत सारे होते हैं तुम्हारे, जैसे थैलिक एनहाइड्राइड होता है एक, क्या होता है तुम्हारा, थैलिक एनहाइड्राइड होता है, ठीक है। एंथ्रासीन होता है तुम्हारा, वो भी लिख लेना, एंथ्रासीन, ठीक है। एंथ्राक्विनोन्स भी होते हैं, उन सब के जब जितने इतने सारे हैं, एक तुम्हारा अमोनियम क्लोराइड भी होता है, ठीक है, एन एच फोर सी एल, ठीक है। तो जितने ये सारे एग्जाम्पल हैं ये किस में आते हैं, सबलाइम में। अगर तुम्हें इसकी Purification करना है, इससे एग्जाम्पल आता है तुम्हारा, ठीक है, तो तुम इससे कर सकते हो Sublimation वाली प्रोसेस से, ठीक है। ये शायद क्वेश्चन कुछ आया है 2005 में, शायद 2008 में, ऐसा कुछ क्वेश्चन तो आया था, कि नेफ्थलीन को कैसे सेपरेट करोगे तुम मिक्सचर से, ठीक है। तो इस प्रोसेस से तुम बहुत इजीली कर सकते हो। समझ में आ गया? इस प्रोसेस में ज़्यादा कुछ खास नहीं था, पूरा थ्योरेटिकल है, तुम खुद भी करोगे ना एकदम एनसीईआरटी से तो तुम्हें बहुत इजीली समझ में आएगा, तुम पढ़ रहे होगे तो, ठीक है। चलो अपन आगे चलते हैं। देखो अब है तुम्हारा Distillation, सिर्फ इतना छोटा छोटा से लिख के रखता हूँ मैं तुम्हें जिसमें पता रहे, ठीक है। Distillation क्या होता है? Conversion into gas state by heating. अब इतना सा मैंने लिख दिया, आप समझ लो तुम क्या होता है, ठीक है। देखो मैं ये बताना चाह रहा हूँ Distillation में क्या होता है। Distillation यहाँ पर होता क्या है कि कोई भी लिक्विड जो हो, ठीक है, कोई भी लिक्विड जो हो, ठीक है, उसको हम करते हैं गैस फॉर्म में कन्वर्ट और फिर वापस उसको कूल करके हम लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब ये तुम्हें सुना सुना लग रहा होगा, Sublimation में क्या होता था, सॉलिड से गैस, ठीक है, फिर गैस से सॉलिड। यहाँ पे ऐसा नहीं होता, यहाँ पे क्या होता है, लिक्विड से गैस में जाते हैं हम हीट करके और फिर कूल करके हम गैस से लिक्विड में आ जाते हैं। अब यहाँ पर तुम्हारी इंप्योरिटी कौन सी होनी चाहिए, नॉन वॉलेटाइल होनी चाहिए, समझ गए। जैसे कि मान लो हमने पानी में पत्थर डाल दिया, <laughs> समझ गए, पानी में मैंने पत्थर डाल दिया। चलो एग्जाम्पल देख लेते हैं, हमारा शैतानी दिमाग है, हम कुछ भी समझ सकते हैं, ठीक है। ये तुम्हारा एक गिलास है, गिलास तो नहीं लग रहा, ये एक तुम्हारा कौन से एक टंकी पड़ी है। अब क्या करना है, इस पानी में ना बहुत सारे क्या डले हुए हैं, ऐसे पत्थर डले हुए। अब सर पत्थर डले हैं तो तुम एवापोरेट क्यों कर रहे हो, फिल्ट्रेशन से कर लो, ठीक है। चलो भाई तुम ऐसा कह रहे हो, ठीक है। यहाँ पर कुछ तो प्रेजेंट है जो फिल्ट्रेशन से नहीं निकल सकता है ना। अब क्या है, ये कुछ इंप्योरिटी है ये जो हमें पता है कि अगर मैं इसको हीट करूंगा इधर से, ठीक है, अगर ये इधर से मैं हीट करूंगा तो ये जो वाटर है ये तो एवापोरेट हो जाएगा, ठीक है, ये तो एवापोरेट हो जाएगा, लेकिन ये यहीं पे छूट जाएगा, समझ गए। अब जब ये यहीं पे छूट गया, अब ये गैस को हमें प्योर फॉर्म में चाहिए ना, मुझे तो अलग करना है उस लिक्विड को सॉलिड से, तो कैसे करोगे, इसमें यहाँ पर मैं लगा दूंगा कंडेंसर, ठीक है। यहाँ पे क्या करूंगा मैं, यहाँ पे एक कंडेंसर लगा दूंगा, ऐसा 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 ऐसा, ये क्या करेगा, यहाँ से ठंडी हवा भेजेगा, तो ये जो स्टीम बन रही है इधर आके क्या हो जाएगी, कंडेंस हो जाएगी। जैसे तुमने अगर देखा होगा, चाय तुम ली, चाय का कप लिया तुमने और उसको तुमने ऊपर से प्लेट से ढक दिया, जब तुम प्लेट थोड़ी देर बाद दिखाओगे तो तुम्हें पानी दिखेगा उधर, तो जो तुम्हारा वो हो रहा है ना, जहाँ पे जो पानी बन गया गैस, वो कंडेंस हो रही है, समझ गए, वो आपस में मिलके पानी टाइप का बना दिया, कंडेंस हो गया, ठीक है। तो फिर जो तुम्हारा क्या बना, लिक्विड टाइप का बना, मैं उसको एक अलग वेसल में इधर कलेक्ट कर लूंगा। तो ध्यान दो, यहाँ से सिर्फ वाटर उठा, वो पत्थर नहीं उठे, समझ गए, सिर्फ वाटर उठा और उस का, पत्थर का कुछ भी, एक भी कुछ कण कण कुछ नहीं उठा, समझ गए ना, ऐसे समझ जाओ, कुछ भी पीस या फिर कुछ भी कुछ नहीं उठा, ठीक है, सिर्फ वाटर उठा, यहाँ पे आया, यहाँ पे आके मैं क्या कर लूंगा, कलेक्ट कर लूंगा। जब मैंने कलेक्ट कर लिया तो मुझे क्या मिला, सिर्फ प्योर लिक्विड। तो इसी को प्रोसेस को कहा जाता है Distillation.
समझ गए? ऐसे ही तुम बोलते हो डिस्टिल वाटर, समझ गए? ऐसे ही होता है वो तुम्हारा, और कुछ नहीं होता। सिर्फ फिल्टर में अगर देखोगे तुम वहाँ पे आरओ में तो वो एक्टिवेटेड चारकोल लगा देते हैं, ठीक है। तो जो इम्प्योरिटी है वो चारकोल एब्जॉर्ब कर लेता है, पानी तुम्हारा प्योर मिल जाता है, घर पे बना लो भाई, समझ गए? चलो ठीक है, तो ये तुम्हारी प्रोसेस होती है, इसको Distillation कहा जाता है, ठीक है। देखो अब यहाँ पर ये तो तुमने पढ़ लिया, यहाँ पे मैंने क्या क्या बोला, पहले हो रही है तुम्हारी एवापोरेशन, ठीक है, और फिर साथ ही साथ उसके बाद पहला सेकंड में क्या होता है तुम्हारा कंडेंसेशन, ठीक है। पहले उसको एवापोरेट कराया जाता है, फिर उसको कंडेंसेशन कराया जाता है, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा लिक्विड आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। अब Distillation भी बहुत टाइप की होती है। पहला देखते हैं अपन Simple Distillation. देखो देखो Simple Distillation में कुछ नहीं, सिंपल वैसा ही है। इसमें क्या लिखा है कि substance which do not decompose, ठीक है, on heating at their boiling point. मैंने वही बताया, जो पत्थर है वो टूट तो नहीं रहा ना, समझ गए, ठीक है। अगर एक का बॉइलिंग पॉइंट आ रहा है, सामने वाला डिकम्पोज नहीं होना चाहिए, या फिर जो तुम जिसको प्योर कर रहे हो वो डिकम्पोज नहीं होना चाहिए उसके बॉइलिंग पॉइंट पर, ठीक है, क्योंकि हमें अगर उसको एवापोरेट कराना है तो उसके बॉइलिंग पॉइंट तक तो पहुंचना पड़ेगा ना, ठीक है। तो वैसे इसलिए उसको डिकम्पोज होना जरूरी नहीं है, समझ गए। और have non volatile impurity, have non volatile impurity मतलब जो अंदर प्रेजेंट है तुम्हारे पत्थर वो उड़ तो नहीं जाएंगे, ठीक है, समझ गए, ठीक है। तो देखो, तो ये प्रोसेस उसके लिए है जो एक तो अपने बॉइलिंग पॉइंट पे डिकम्पोज नहीं होता, दूसरी चीज उसके अंदर जो इम्प्योरिटी है वो नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। डिफरेंस होना चाहिए 50 से 30, मतलब 30 से 50 केल्विन तक, समझ गए। इसलिए तो फिर अगर तुम्हारा डिफरेंस अलग अलग रहेगा तो इजीली हो जाएगा ना तुम्हारा, और तुम इसमें तो कुछ खास यूज कर नहीं रहे हो, तुमने एवापोरेट करा है और उसको कंडेंस कर दिया है, ठीक है। अगर तुम्हारा प्योर तुम्हारे आसपास रहता है, जो तुम्हारा बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत करीबन रहता है, तो अपन कुछ अलग अलग चीज़ें यूज करते हैं, वो अपन आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो देखो अब एग्जाम्पल क्या है तुम्हारा, ether and toluene, hexane and toluene, benzene aniline और फिर क्लोरोफॉर्म एनिलीन, फिर बेंजीन टोलुइन भी एग्जाम्पल है, वो उसका तुम्हारा इसका नहीं है, वो आगे वाले का है, ठीक है, समझ गए। ये सब इसके एग्जाम्पल है, इतना तो क्लियर ही है भाई, समझ गए। चलो तो ऐसे तुम Simple Distillation कर सकते हो। उसका एपरेटस तो तुमने देखा ही होगा, कुछ नहीं होता है। देखो यहाँ पर एक ऐसा फ्लास्क पड़ा हुआ होता है, ठीक है, इसको ऐसे हीट दिया जाता है तो क्या होता है, इसके अंदर एक मिक्सचर प्रेजेंट होता है। फिर यहाँ पर एक कंडेंसेशन ऐसा लगा हुआ होता है और यहाँ पर ऐसे, ठीक है, ऐसे, फिर इसको लास्ट में इधर कलेक्ट कर लिया जाता है। कुछ नहीं है खास। देखो यहाँ से क्या होगा, यहाँ पे नॉन वॉलेटाइल, नॉन वॉलेटाइल और तुम्हारा लिक्विड प्रेजेंट होगा जो कि डिकम्पोज नहीं होगा अपने बॉइलिंग पॉइंट पर, ठीक है। तो जब तुम इसको बढ़ाओगे बॉइलिंग पॉइंट रीच करेगा, ये धीरे धीरे अपने वेपर बनाएगा, वेपर बनाएगा, जब यहाँ पर पहुंचेगा तो हमें पता चलता है यहाँ से हम देते हैं वाटर, ठीक है, कोल्ड वाटर। तो कोल्ड वाटर क्या करेगा, ये गरम गरम स्ट्रीम को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा तो यहाँ पे तुम कलेक्ट कर लोगे और नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस यही रह जाएगा, ठीक है। यही सब तुम्हारा होता है और ये सब होगा। अब सिंपल सी बात है, हम एक और चीज़ देखते हैं। देखो अगर ईथर और टोलुइन है, मान लो इधर ईथर और टोलुइन है, दोनों के बॉइलिंग पॉइंट अलग अलग होंगे, जिसका ज़्यादा जल्दी बॉइलिंग पॉइंट आएगा वो उठेगा, वो जल्दी से लिक्विड बना लेगा, ठीक है, और जिसका नहीं आ पाया वो तो यहीं प्रेजेंट रहेगा। हो गया तुम्हारा सेपरेशन, हो गया तुम्हारा Purification, ठीक है, समझ गए। चलो ये तुम्हारा सिंपल का था, इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं। अब फ्रैक्शन वाला देखो, देखो Fractional Distillation में क्या होता है, substance have nearly same boiling point, और डिफरेंस अगर होता भी है तो 10 से 15 केल्विन तक का होता है, ठीक है, 10 से 15 केल्विन तक का होता है। अब इसको मैं थोड़ा सा दिक्कत आ जाती है किसमें, Simple Distillation में। कैसे, देखो जैसे दूसरा उठा तुरंत से थोड़े थोड़े से उसके भी जो फ्रेगमेंट है वो भी उठने लगे। जैसे हमने बात करा था ईथर और टोलुइन, जैसे ही ईथर उठ रहा है टोलुइन भी कहेगा कि चलो मैं भी चल रहा हूँ वेपर बना के, ठीक है, तो उसमें Simple Distillation में दिक्कत हो जाती है, इसलिए हम Fractional Distillation यूज़ करते हैं। कैसे होता है वो, उसमें कुछ खास नहीं होता। देखो ध्यान दो यहाँ पे क्या होगा, देखो एग्जाम्पल किसका है, एसीटोन, मेथेनॉल, ठीक है, और तुम्हारा बेंजीन, टोलुइन, ठीक है। और अब आगे अब हम पॉइंट पढ़ते हैं। यहाँ पे देखो ये तुम्हारा राउंड बॉटम फ्लास्क, ठीक है, ये है तुम्हारा राउंड बॉटम फ्लास्क, ठीक है, यहाँ से दी जा रही है हीट, ये बंद है भाई ना, यहाँ से दी जा रही है हीट, है ना। अब यहाँ पर एक चीज़ डाली जाती है, यहाँ पर एक चीज़ जोड़ दी जाती है, यहाँ पे इसको आ, क्या कर देते हैं, पैक, ये कर दिया पैक। यहाँ पर जोड़ा जाता है तुम्हारा क्या, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, यहाँ पे जोड़ दिया जाता है फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, ठीक है। इसको वापस फिर ऐड करा जाता है किसके साथ, एक कंडेंसर के साथ, वो तो तुम्हारा सेम ही रहेगा, ठीक है। कंडेंसर के साथ ऐसे ऐड कर दिया जाता है, ठीक। यहाँ से वाटर की सप्लाई होगी इन, ठीक है, यहाँ से आउट हो जाएगा और वापस तुम इसको कलेक्ट कर लोगे इधर। कैसे कर लोगे आप, मैं पूरी प्रोसेस अच्छे से समझाता हूँ। देखो यहाँ पर दो मिक्सचर तुम्हारे प्रेजेंट है, एक बेंजीन और एक टोलुइन, दो मिक्सचर प्रेजेंट है, ठीक है। उनका जो है बॉइलिंग पॉइंट वो लगभग सेम है, है ना, एक का फाइव फाइव एट्टी थ्री है, एक का फाइव फिफ्टी एट है, ऐसा कुछ है ना। देखो तो ये तुम्हारा प्रेजेंट है थ्री फिफ्टी थ्री और थ्री फिफ्टी एट ऐसा, ठीक है ना, हाँ ऐसा मत समझ लेना, एट्टी थ्री और फिफ्टी एट सही, एट्टी थ्री। चलो अब इन दोनों का लगभग बॉइलिंग पॉइंट सेम है। क्या होगा, जब तुम हीट दोगे साथ में उठेंगे दोनों, यहां से तुम्हारा एक बी भी उठा और टी भी उठा, लेकिन अब देखो दिक्कत कहाँ पे आती है, जैसे ही दोनों उठे, जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, मतलब उसका जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा तो वो लेट उठेगा, समझ गए, उसकी वेपर भारी होगी। जो पहले उठ गया वो इन जो हर्डल्स प्रेजेंट है ना फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में, ऐसा दिख रहा है तुम्हें, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम कुछ ऐसा होता है, देखो ऐसा, बीच बीच में क्या होता है, गैसेस के लिए बीच बीच में ब्रेकर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो गैस आएगी यहां टकराएगी, यहां टकराएगी, तो जब सुन लो एक बात, जब भी गैस टकराती है तो अपनी एनर्जी का ट्रांसफर करती है, ठीक है। जैसे ही उसने एनर्जी का ट्रांसफर किया वो कंडेंस हुई वापस आ गई, समझ गए। लेकिन अगर जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, समझ गए, वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा, मतलब क्या कहना चाह रहा हूं मैं, जैसे कि मान लो 50 डिग्री है किसी का, ठीक है, और चलो अपन एग्जाम्पल लेके चलते हैं इंसानों का, अगर ठीक है कोई ह्यूमन का लेके चलते हैं, किसी को जल्दी गुस्सा आता है, किसी को कम गुस्सा आता है, ठीक है। किसी को आ रहा है मान लो 50 थप्पड़ में, ठीक है, किसी को आ रहा है 70 का थप्पड़ में, ठीक है। तो जिसको 50 थप्पड़ में आ रहे हैं, ठीक है, वो जल्दी से जल्दी से बाहर निकल जाएगा कि चलो मुझे नहीं रहना अब इधर। लेकिन जिसको 70 थप्पड़ में आ रहे हैं वो पहले देखेगा, समझ रहे हो, वो पहले लेगा अपन को, देखेगा 70 थप्पड़ आ जाए फिर जाएंगे। वैसे ही केस होता है, जैसे बेंजीन है, ठीक है, गैसेज उठी, बेंजीन का वेपर प्रेशर कम है मान लो, ठीक है, बेंजीन फिर क्या हुआ, इसका वेपर प्रेशर काफी ज्यादा बन रहा है, बॉइलिंग पॉइंट कम है, बॉइलिंग पॉइंट कम है तो वेपर प्रेशर ज्यादा बनेगा, समझ रहे हो, टेम्परेचर ज्यादा पे, तो क्या होगा, ये उठेगा, जब ये उठेगा वेपर प्रेशर ज्यादा के साथ, ठीक है, तो टोलुइन जो है उसके पीछे पीछे उठेगा, लेकिन उसका वेपर प्रेशर कम बनेगा, समझ गए। अब जब कम बन रहा है उसका वेपर प्रेशर क्या है, कम बन रहा है, मतलब बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है। तो ये जब इससे कनेक्ट होगा, जैसे ही तुम हर्डल से टकराओगे वो वापस लिक्विड बना के वापस बैठ जाएगा, समझ गए। जैसे ही वापस बैठ गया तो वो अपने मिक्सचर में वापस आ गया। लेकिन बेंजीन जो है, जो 50 थप्पड़ वाला था, वो तो उठ के बाहर एकदम घर भी चला गया, ठीक है। तो वो जो है लिक्विड तुम्हारी जो गैस बनी वो बाहर चली गई यहाँ से, ठीक है। बेंजीन की जो गैस बनी वो जाने लगी बाहर। अब जब वो बाहर जाएगी फिर हमें पता है ये जो हमारा काम का कर रहा है, कंडेंसर का काम कर रहा है ना ये, तो ये क्या करेगा, बेंजीन की जो तुम्हारी आ रही है गैसेस स्टीम आ रही है, उसको क्या करेगा, वेपर को एकदम ही लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेगा। लास्ट में तुम्हें मिल जाएगा टोलुइन, फिर तुम्हें मिल जाएगा बेंजीन, कोई दिक्कत ही नहीं। समझ पाए क्या कह रहा हूं मैं, समझ पाए ना, ठीक है। देखो दो लोग थे, एक तुम थे, एक तुम्हारा दोस्त था, मिक्सचर हो एक दूसरे के, है ना, आपस में जैसे तुम दोस्त कैसे बने, जब तुम्हारी पूरी एकदम मैच हो गई ना, एकदम मेंटेलिटी मैच हो गई, है ना। अब मगर तुम्हें जल्दी गुस्सा नहीं आता, उसे आ जाता है, उससे किसी ने भी कुछ किया वो घर पहुंच गया, ठीक है, तो वो तुमसे सेपरेट हो गया, समझ गए। उसको फिर ठंडा करने के लिए घर वाले समझा रहे, ठंडा करा, उसे रख लिया उधर ही। अब तुमको नहीं आ रहा गुस्सा, तुम्हें जब आ रहा है, अब क्या हुआ, जब वो चला गया घर, अब तुम सोच रहे हो कि अब मेरी बारी आ गई है, ठीक है, अब तुमको गुस्सा आया, अब तुम चले गए बाहर, समझ गए, या फिर तुमको बाहर भी ना करे, अब तुम दोनों तो अलग हो गए ना, सेपरेट हो गए, कैसे भी कलेक्ट कर सकते हैं। वैसे ये इसका हाल है बेंजीन और टोलिन का, बेटा से याद रख लो, ठीक है। बेंजीन क्या है तुम्हारा अलग है, टोलुइन अलग है, क्लियर है? चलो अब अपन थोड़ा देखते हैं किसके बारे में, Steam Distillation के। देखो Steam Distillation के पहले एक बात बताओ, अगर तुम्हारा कोई सब्सटेंस है वो एजियोट्रॉपिक मिक्सचर शो है, मतलब जैसे कि तुम्हारा एथेनॉल और वाटर, एथेनॉल प्लस वाटर अगर ये प्रेजेंट है तब क्या करोगे? मतलब कि अगर तुम थोड़ा सा ही टेम्परेचर दे रहे हो, बहुत ही हल्का डिफरेंस है, ठीक है, तुम्हें एक थप्पड़ पड़ा उसे भी पड़ा, दोनों उठ के भाग गए, समझ गए, तो फिर नहीं कर सकते ना सेपरेट, ठीक है। तो देखो, तो ऐसे प्रोसेस के लिए, एज ए एजियोट्रॉपिक मिक्सचर के लिए हम क्या करते हैं, एक अलग से क्या जोड़ते हैं, सब्सटेंस को ऐड करा जाता है, ठीक है, ऐड करा जाता है। अब जब सब्सटेंस को ऐड करोगे तो ये क्या करता है, उसका बॉइलिंग पॉइंट, एक का बॉइलिंग पॉइंट को क्या कर देता है, लोअर कर देता है। बॉइलिंग पॉइंट क्या लिख रहा हूं मैं, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट को क्या कर देता है, वो कम कर देता है, समझ गए। एक का वेपर प्रेशर वो कम कर देगा, जब वो कम कर देगा तो क्या होगा, एक धीरे से उठेगा, एक जल्दी उठेगा, ठीक है। तो देखो जैसे अगर तुम्हारा ये प्रेजेंट है एथेनॉल और वाटर, इसमें डाल दिया जाता है बेंजीन को, तो बेंजीन क्या कर देता है, वेपर प्रेशर को कम कर देता है, ठीक है। वेपर प्रेशर को कम कैसे करेगा, बॉइलिंग पॉइंट को बढ़ा के, समझ गए। तो फिर तुम्हें एक एथेनॉल अलग मिल जाएगा और तुम्हें वाटर अलग मिल जाएगा, तो मतलब कंडेंसर करोगे, ठीक है, जब तुम उसको कलेक्ट करने जाओगे तो तुम्हें वो दोनों चीज़ अलग अलग मिल जाएगी। इतना क्लियर है, ठीक है। तो एजियोट्रॉपिक मिक्सचर में हम किसी सब्सटेंस का यूज करते हैं वेपर प्रेशर को कम करने के लिए, जैसे तुम्हारा एथेनॉल वाटर एग्जाम्पल है उसका, और बेंजीन को हम ऐड करते हैं कोई सब्सटेंस जो वेपर प्रेशर को कम करता है, समझ गए, लोअर करता है वेपर प्रेशर को। इतना क्लियर है, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं। देखो अब दो चीज और हैं, एक Steam Distillation, एक वैक्यूम Distillation, ठीक है। तो स्टीम से तुम्हें क्या समझ में आ रहा है, देखो स्टीम, स्टीम से क्या समझ में आ रहा है तुम्हें कि वेपर कुछ बन रहा होगा, ठीक है। तो देखो ये वही है, Steam Distillation की अगर हम बात करें, ठीक है, तो यहां पर होता क्या है, Steam Distillation में कोई भी सॉलिड या फिर लिक्विड, कोई भी सॉलिड या फिर लिक्विड वो क्या हो, इनसॉल्युबल हो, इनसॉल्युबल हो किसमें, इन वाटर में, ठीक है, इनसॉल्युबल हो वाटर में या लिक्विड में, ठीक है। लेकिन सॉल्युबल हो, सॉल्युबल हो अपने वेपर प्रेश, वेपर फेस में, सॉल्युबल इन वेपर फेस, या फिर उसको हम बोल सकते हैं क्या, वेपर फेस, या फिर उसको हम बोल सकते हैं किसमें, तुम्हारे स्टीम में सॉल्युबल हो, ठीक है, स्टीम में सॉल्युबल हो, स्टीम में सॉल्युबल हो, ठीक है। तो अब ऐसे सब्सटेंस के लिए हम यूज करते हैं Steam Distillation, ठीक है, समझ में आ रहा है। जैसे कि हम बात करते हैं तुम्हारा नाइट्रोबेंजीन की, नाइट्रोबेंजीन का या फिर एनिलीन का, ठीक है, एनिलीन हो गया, नाइट्रोबेंजीन हो गया, ठीक है, कोई भी एसेंशियल ऑयल हो गए, ठीक है, इन सब की चीज़ें की हम बात इसमें करते हैं। टारपीन्स हो गया तुम्हारा, ठीक है। नाइट्रोबेंजीन जो तुम्हारा इनसॉल्युबल होगा वाटर में, लेकिन जैसे ही तुम इसकी स्टीम बनाओगे तो वो हो जाता है सॉल्युबल, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, जैसे तुमने उसके उसको देखा है, तुमने जैसे केस देखा है किसका, Distillation में, नॉर्मल Distillation में क्या देखा था, लिक्विड को गैस फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा था, ठीक है। तो गैस फॉर्म में ये सॉल्युबल हो जाएगा, जब वो सॉल्युबल हो जाएगा तो उसको हम अलग कलेक्ट करके निकाल के रख सकते हैं ना, समझ गए, अलग कलेक्ट कर लोगे, निकाल के रख लोगे, फिर उसको वापस तुम लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर ही सकते हो, ठीक है। देखो तो जब भी ऐसी चीजें प्रेजेंट होती है तो हम Steam Distillation का यूज करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल अभी क्या बोला मैंने, एनिलीन, ठीक है, नाइट्रोबेंजीन लिखा हुआ है, जैसे terpenes, terpenes, essential oil, essential oils, ठीक है, ये सब तुम्हारे जो भी चीजें होती हैं ये तुम Steam Distillation से क्या कर सकते हो, इसको प्योर कर सकते हो, ठीक है। अब एक आता है तुम्हारा वैक्यूम Distillation, जिसका एक और नाम होता है रिड्यूस प्रेशर, ठीक है, रिड्यूस प्रेशर होता है, तो उसको हम कैसे देखते हैं वो देख लेते हैं जल्दी से। देखो अब तुम्हारा कौन सा होता है, तुम्हारा वैक्यूम Distillation, ठीक है, vacuum, vacuum distillation. Vacuum distillation उस चीज के लिए यूज होता है, यूज्ड फॉर सब्सटेंस, ठीक है, जो कि डिकम्पोज हो जाते हैं, decompose on their boiling point, ठीक है, ऑन देयर बॉइलिंग पॉइंट, या फिर उससे भी कम पे, या फिर उससे भी कम पे, और lower than it's their boiling point, their boiling point, ठीक है। तो कोई भी सब्सटेंस, कोई भी सब्सटेंस जिसको तुम्हें प्योर करना है, जैसे ही तुम उसको हीट करना स्टार्ट करते हो वो पहले ही डिकम्पोज हो जाते हैं, ठीक है। तो उन सब्सटेंस के लिए क्या करा जाता है, उसको प्रेशर को कम करा जाता है, क्योंकि ये जो है, ये जो तुम्हारी Distillation है ये एक एजम्पशन पे वर्क करती है, अजम्पशन पे एक वर्क करती है ये, ठीक है। और वो अजम्पशन ये है कि जब तक बॉइलिंग पॉइंट इक्वल नहीं हो जाता एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, तब तक तुम्हारा वेपर नहीं बनता, यही है, ठीक है। जब तक तुम्हारा बॉइलिंग पॉइंट इक्वल नहीं हो जाता एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, या फिर वेपर प्रेशर इक्वल नहीं हो जाता एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, ठीक है, तब तक तुम्हारा, तुम्हारा स्टीम नहीं बन सकता, एवापोरेशन नहीं हो सकती, बॉइलिंग पॉइंट नहीं आ सकता, ठीक है, ठीक है, इस बेस पे चलता है ये, समझ गए इतना, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, देखो भाई, अगर मैं क्या करूं, अगर मैं क्या करूं, यहां से ध्यान देना इसको, अगर मैं क्या करूं, देखो यहाँ पे एक स्टीम है, ठीक है, क्या कर रहा हूं मैं, यहाँ पे एक स्टीम दे रहा हूं, ये तुम्हारा वाटर का कंटेनर प्रेजेंट है, ठीक है, ये देखो ये है तुम्हारा वाटर का कंटेनर, ठीक है, वाटर का कंटेनर है, यहां से इसकी आउटलेट है, ठीक है, इसको मैं क्या कर रहा हूँ, हीट कर रहा हूँ। अब मैं जब यहाँ से हीट कर रहा हूँ तो यहाँ से क्या बनेगी, स्टीम बनेगी, यहाँ से बनेगी तुम्हारी स्टीम, समझ में आ रहा है, स्टीम बनेगी। तो अब मैं क्या करूं, यहां पर मेरा एक ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट है, ठीक है, और उसको मैं ये स्टीम पास कर दूं, ठीक है। यहां पर एक क्या है तुम्हारा, यहां पर एक ऐसा कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट है, ये तुम्हारा क्या है, ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, इसको भी करा, क्या करा जा रहा है, हीट करा जा रहा है, ठीक है। तो कायदे से जब अगर तुम सिर्फ इस अकेले को हीट करते हो, ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना ये बात, ठीक है, जब तुम इसको अकेले को हीट करते हो, जब तक जब तक इसका वेपर प्रेशर इक्वल नहीं हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, तो ये वेपर नहीं बनेगा, ये बॉयल नहीं होगा, ठीक है। और जैसे ही इसके इक्वल हो जाता है तो ये डिकम्पोज हो जाता है। तो क्या करें अब, समझ रहे हो बातों को मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे कि तुमने शुगर की बात करी, ठीक है, शुगर को तुमने हीट करना स्टार्ट करा, तुमने जब उसको हीट करा तो वो बॉइलिंग पॉइंट जैसे ही पहुंचा वो चार हो गया, चार हो गया मतलब एकदम काला पड़ गया, तो तुम्हें तो मिला ही नहीं प्योर फॉर्म, समझ गए। तो क्या करोगे तुम, तो इसीलिए स्टीम पास करी, इसका खुद का कुछ प्रेशर होगा, स्टीम का भी तो खुद का प्रेशर होगा, और ठीक है, और जो ये ऑर्गेनिक कंपाउंड बना रहा है इसका खुद का भी तो प्रेशर होगा, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड का भी प्रेशर होगा और ये जो वाटर आ रहा है इसका भी प्रेशर होगा। तो इसको मैं P1 लिख सकता हूँ, इसको मैं P2 लिख सकता हूँ। तो अब जब स्टीम आ रही है, जब तक P1 प्लस P2 इक्वल नहीं हो जाता तुम्हारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, तब तक ये बॉयल नहीं हो सकता। तुमने एक तरीके से क्या किया, तुमने एक तरीके से इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कम कर दिया, वेपर प्रेशर कम कर दिया। कैसे कर दिया, देखो अगर अब मैं सिर्फ P2 का प्रेशर निकालूं तो क्या आएगा, P2 is equal to हो जाएगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर माइनस P1, ठीक है। तो जितनी इसका प्रेशर आ रहा है उसको माइनस कर दोगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो तुमने किस चीज़ पे निकाल रहे हो अब, तुम Distillation किस चीज़ पे कर रहे हो, रिड्यूस प्रेशर पे, इसीलिए इसको बोला जाता है वैक्यूम Distillation या फिर रिड्यूस्ड Distillation. समझ पाए, नहीं समझ पाए? अब ध्यान दो, अब एग्जाम्पल से समझो, ठीक है। देखो तुम आए, तुम आ रहे हो, मम्मी ने तुम्हें देख लिया, ठीक है, अब कह रही है कि पढ़ लो, तुम नहीं पढ़ रहे हो, तब तक नहीं पढ़ रहे जब तक मम्मी ने क्या नहीं उठाया, मम्मी ने सैंडल नहीं उठा ली, तब तक तुम नहीं पढ़ रहे हो। मतलब मम्मी का जब तक प्रेशर तुम्हारे सैंडल तक नहीं आ गया तब तक तुम नहीं पढ़ रहे थे, ठीक है। तो ध्यान दो यहाँ पे प्रेशर तुम्हारा कौन का, जब तक P2 इक्वल नहीं हो रहा था तुम्हारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, जब तक मम्मी की जो सैंडल है वो नहीं उठ रही थी तुम्हारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक, तब तक तुम नहीं पढ़ रहे थे। अब क्या हुआ, अब मम्मी ने एक्सटर्नल सोर्स को बुलाया। एक्सटर्नल सोर्स कौन से हो गए, वो आए तुम्हारे अब कौन, पापा। पापा आ गए, पापा और मम्मी अब साथ में आ रहे हैं। तुमने जैसे ही दूर से देखा तुमने कहा पढ़ लो भाई, ठीक है, तो तुमने पढ़ना स्टार्ट करा। अब जब तुमने पढ़ना स्टार्ट किया तो मम्मी का प्रेशर क्या हो गया, तुम्हारा जो प्रेशर था वो कम हो गया ना, समझ गए, ठीक है। जो एडिशनल जो तुम्हारा प्रेशर इतना जोर लगा रहे थे तुम, पापा के आते से ही कम हो गया, समझ गए। वैसे ही हुआ है यहाँ पे, देखो ये जो प्रेशर आया रहा है, ठीक है, जैसे ही ये प्रेशर आया ऑर्गेनिक कंपाउंड ने कहा ना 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 ना, अब मैं पहले ही एवापोरेट हो जाऊंगा, ठीक है, पहले ही मैं क्या करूंगा, सबलेम हो जाएगा, ठीक है।
तो अब ये हो जाएगा स्टार्ट क्या, सबलाइम होना, फिर बाकी की चीज़ें तुम खुद करोगे, बाकी वो कंडेंसर लगाओगे और फिर डिस्टिल कर लोगे, समझ गए। तो ये होती तुम्हारी क्या, वैक्यूम Distillation. किस किस चीज़ में होता है, इसको तुम निकाल सकते हो नाइट्रिक, नाइट्रिक एसिड के लिए होता है, ग्लिसरॉल के लिए होता है, ठीक है, और तुम्हारा अभी हमने एक एग्जाम्पल देखा था शुगर के लिए होता है। समझ गए, इतना एग्जाम्पल समझ में आया, ठीक है, वही होता है तुम्हारा। तो इन सब चीज़ों के लिए हम Steam Distillation का यूज़ कर सकते हैं, वैक्यूम Distillation का। इतना क्लियर है, समझ गए? एक बार और सुनना है, सुन लो। देखो तुम्हारे पढ़ने का मनन नहीं था, तुम बस जिद में आए थे एकदम, अब तुम सब जिद में आ गए, मम्मी ने कहा पढ़ लो, नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा। अब मम्मी ने उठाया सैंडल, तब एक कॉल हो रहा तुम्हारा कि हाँ अब कर ले रहा हूँ भाई, वरना प्रेशर आ जाएगा बहुत ज़्यादा, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, मम्मी ने कहा हम नहीं करना टाइम वेस्ट, हम लेके आते हैं पापा को, पापा को लेके आए, तुमने तुरंत ही अपना क्या किया, प्रेशर को कि भाई पढ़ ले रहा हूँ मैं तो छोड़ो मुझसे नहीं हो रहा, मैंने पढ़ लिया। तो जैसे ही तुमने अपना रिड्यूस प्रेशर किया, तुमने क्या बनाया, अपने स्टीम बनाए, स्टीम बनाए, तुमने कलेक्ट किया और नीट निकल गई। <laughs> समझ गए, ऐसी चीज़ें होती है तुम्हारी, समझ गए, ऐसे तुम प्योर फॉर्म में आ गए। क्लियर है? चलो अब अपन आगे चलते हैं। एनसीईआरटी से सबसे अच्छे तुम क्या पढ़ोगे, तुम्हारा Crystallization, Distillation वगैरह, ठीक है, उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कभी कभी, ज़्यादा कुछ ऐसे नहीं पूछता, या तो एग्जाम्पल से पूछेगा वो, ठीक है, या तो पूछ लेगा कि कौन सी जो मेथड है किस प्रिंसिपल पे वर्क करती है। क्रोमेटोग्राफी में ज़्यादातर ऐसा पूछा जाता है कि पार्टीशन है या फिर एड्सॉर्प्शन है, ठीक है, तो उसको एनसीईआरटी में फटाक से देख लोगे, क्लियर हो जाएगा, उसमें कुछ ज़्यादा कुछ है भी नहीं, ठीक है। तो इसलिए अपन ने थोड़ा सा ओवरव्यू देखा था उसका, ठीक। बाकी अपन सारा का सारा कन वो कर चुके हैं, अपन कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो अब तुम्हारा जो भी आएगा अपन वो आगे में मिलते हैं, ठीक है। और हम मिलेंगे कहाँ, वहाँ LearnoHub, हाँ फ्री है पर बेस्ट है जहाँ।